आर्मी कैप्टेन एबंग फुलिस कड़ी एबे नुआर मुड़ों नहीं छी आर्मी कैस टेप्रिकेटेड कैस है एक आर्मी ऑप्सर कैप्टेन राएंग सा नमस्ते देवी और सजनों ये वीडियो कुछ 5-7 मिनट की रहेगी और क्योंकि ये स्क्रिप्टर नहीं है तो मेरे मुझ से गालिया निकल सकती है तो गेंड में गूदा नहीं है तो वीडियो अभी छोड़ दो ये वीडियो कोई गुमाफिरा के नहीं रहेगी हो सकता है सोबा तक ब्लॉग हो जाए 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 पिर कुछ और्गनाजेशनल प्रेशर से ड्रीट करनी पड़े और तब की तब देखेंगे इंडियन आर्मी एक महान और्गनाजेशन थी है और रहेगी और इंडियन आर्मी का हर एक बंदा चाहे वो जेसियो हो जवान हो जाए फिर आक्सर हो वो दिन रात अपनी गांड गिसता है तांगे कुछ मादर्चोद अराम से सोल सके हैं अब government institutions में friction हमेशा से रही है ये कोई नई बात नहीं है चाहे वो पुलिस हो, BSFO, CRPFO, आर्मी हो जा कोई भी organization हो जनली आप अगर मैं कोई पुरानी वीडियो उठा कर देखोगे तो you will find funny inspirational content because I do not like to get in any controversy पर अब सब हदें पार हो चुकी हैं आज मैं इस वीडियो के माद्यम से बहुत ही frank तरीके से बात करने वाला हूँ आप से चाहे आप कोई भी हो आप एक police वाल हो, civilian हो, paramilitary forces से हो जाँ फिर armed forces से ही हो मैं बात कर रहा हूँ एक officer की जिनको मैं इस वीडियो में Captain G बुलाऊंगा और उनकी फ्याँसे की जिनको मैं Miss A बुलाऊंगा who were molested, tortured and humiliated by the Udisa police in Bhuvneshwar बात है 15 September 2024 की जब रात को करीबन डेड़ बजे Captain G और उनकी फ्याँसे अपनी गाड़ी से Bhuvneshwar उडिसा में travel कर रहे होते हैं उनकी गाड़ी को 12-13 लुखे chase करते हैं, rest driving करते हैं, गाली कलोच करते हैं और थोड़ी बहुत धका मुकी भी होती है अब Captain G और उनकी फ्याँसे Miss A उस situation को avoid करके किसी ना किसी तरीके से अपनी गाड़ी से निकल आते हैं अब ये कपल पुलिस टेशन भर्थपूर में इस केस को register करवाने जाता है क्योंकि इनना ने उन लुखों की गाड़ी का registration number note कर लिया था अब वहाँ पर एक lady ASI और कुछ constable मिलते हैं और उस पुलिस टेशन में कोई भी पुलिस टेशन इंचार्ज नहीं होता अब जब ये कपल पुलिस वालों को जल्दी action लेने को बोलता है तो पुलिस starts making any number of excuses की पहले जाके medical कराओ ठाना इंचार साब नहीं है जब वो आएंगे तब ही complaint लिखी जाएगी अटसेटरा अब समय बीटता है और कुछ पौने तीन बजे पुलिस पेट्रोल जिसमें दो लेडी पुलिस ओफसर तो चार मेल पुलिस ओफसर थे वो अपनी रोटीन पेट्रोलिंग से वापिस पुलिस स्टेशन में आते हैं अब एक और बात है जो यहाँ पे नोट करने चाहिए जो लेडी एसाई ड्यूटी पे थी उन्होंने अपने नाइटी पहनी हुई थी और इस कपल की कोई भी बास सुनने को वो तयार नहीं थी अब मिस ए और लेडी एसाई के बीच में को वर्बल फाइट चालू हो जाती है मिस ए और लेडी एसाई को बोलती है कि भाई मैं एक भारतिय नागरिक हूँ और तुम सब पब्लिक सर्वेंट हो और जनता की मदद करना तुम्हारा कर्म और धर्म है तुम सरकार के पैसे और कई टेक्सपेर्स का पैसा बर्बाद कर रहे हो और तुम लोगों को यूनिफॉर्म पहनने का कोई हक नहीं है अब आगे से लेडी से और लेडी से और लेडी से में महौल और गरमा जाता है कैप्टन जी जो की एक जूनियर ऑफसर है वो अपना कैमरा बाहर निकालते हैं इसकी वीडियो बनाने के लिए जिससे पुलिस और भढ़क जाती है अब इसी पीच एक SI साब कैप्टन जी को एक पैन और पेपर देते हैं और उनको स्टेटमेंट लिखने को बोलते हैं जब दूसरी साइड मिस से और पुलिस SI के बीच में बहस बढ़ती जाती है अब अचानक से चार पुलिस वाले कैप्टन जी को पकड़ते हैं कैप्टन जी is stripped off all his belongings and thrown illegally into the cell कैप्टन जी की सारी personal belongings उनका आई कार्ड उनका फोन सब छीन लिया जाता है अब इसी समय दो लेडी officers मिस ये को उनके बालों से पकड़ती है और उनको थपड लगाना चालू कर देती है अब दोनों कैप्टन जी और मिस ये रोना शुरू कर देते हैं और पूछते हैं कि भाई तुम ऐसा क्यों कर रहे हो और कैप्टन जी को किस बेसिस पे जो की एक serving army officer है उनको किस बुनियाद पे जेल में डाला हुआ है और पुलिस आगे से बोलती है हमारे दरोगा जी सुबा चाई बिस्कुट खाके आएंगे और वही सब बताएंगे अब सुबा के 5 बच जाते हैं और मिस से बाग के अपनी गाड़ी में जाती है और चुपा के अपना phone लाती है ताकि कैप्टन जी अपनी unit के officers को कॉल कर सके अब मिस A लेडी SI के पास जाके arrest warrant मांगती है कि भाई तुमने किस बुन्याद मेरे फ्यांसे को जेल में डाला है अब इसी समय मिस A नोट करती है कि पुलिस स्टेशन एक दारू की खाली बोतल भी पड़ी हुई है अब लेडी SI इसका कोई जवाब तो नहीं देती पर मिस A के करेक्टर के उपर कीचड उछालना शुरू कर देती है और बहस और बढ़ जाती है अब सुबा के करीबन 6 बच जाते हैं और ASI मिस A को थपड मारती है और उनको बालों से गसीट कर एक अकेले कमरे में ले आती है उनको थपड लगातार मारे जा रहे होते हैं शी इस किगड एंड बैस्ट अब उस अकेले कमरे में दो मेल कॉंस्टेबल मिस A की जैकेट उतारते हैं और वहां खड़े मेल और पुलिस ओक्सर मिस A के हाथ प्यार बान देते हैं अब मिस A continues to shout for help while lying half naked with that male guy in that police station they continue to beat her and stomp her and this is not the worst part अब एक मादर छोड़ो अब एक पुलिस SI उस कमरे में गुसता है and he removes Miss A's bra and stomps her breast with his feet and continues to character assassinate her and abuse her अब समय है सुबा के 6 बज़ के 15 मिनिट का जब एक लेडी SI मिस A की पैंट उतारती है अब male in charge जो वहाँ पर खड़े हैं he removes his pant and shows his penis to Miss A and says तुझे यही चाहिए तभी तुछुप होगी and वो Miss A को दमकाता है कि she will be raped if she doesn't keep her mouth shut अब कुछ समय बास से male in charge कैप्टेन जी को जेल से निकालता है और उनको पुराने incident के लिए report लिखवाने को बोलता है अब कैप्टेन जी भाग कर जाते हैं अपनी फ्यौन से Miss A के पास and he finds her half naked with her hands and feet tied and blood spilled all around अब तक 120 TA के एक जेसियो तीन जवान पुली स्टेशन पहुंच आते हैं और कैप्टेन जी की मदद करते हैं अब ये couple some hospital जाता है जहां पर दोनों का medical examination किया जाता है और वहाँ confirm होता है कि Miss A has a dislocated jaw, broken nose and several other wound marks अब शाम होते होते पूरी game ही बदल दी जाती है by the evening they are taken to police station जहां Miss A के उपर fake charges लगा दिये जाते हैं and she is arrested Now on the way to magistrate, police tempers with the evidence and Miss A को दुबारा medical examination के लिए ले जाया जाता है जहां उनकी कोई बात नहीं सुनी जाती और नई report में लिख दिया जाता है that there are no major injuries अब एक case अभी भी चल रहा है police का evidence गाइब करना जहां फिर evidence से temper करना कोई बड़ी बात नहीं है हाली में ये एक junior officer को महू में अदुमरी हालत में पीट कर छोड़ दिया गया था और कुछ दिन पहले राजिस्थान में एक छुटी पयाए जवान को नंगा करके जेल में भी डाल दिया गया था देखो भाई आजी नौकरी बनाना अलग बात है 9.0 ACR के अगर उपर कुछ है वो भी लो चाट चाट के छील दोगले की गांड पर कभी कभी तो अपने जमीर को जिन्दा रखो बात इतनी है कि तुमारे टटो में पानी भर गया है अब देखो भाई एक वो भी जमाना हुआ करता था जब किसी लेडी को गाली देने पर सीनियर्स और जूनियर्स इस बंदे को फार दिया करते थे और आज कल बस वाट्सेप में दाद फार रहे हैं अब आप सोच रहे होगे कि भाई मैं कौन हूँ तो भाई जी मैं एक आम चूतिया और गांडू नागरिक हूँ इस देश का पर इतना बतारी अपनी घर की औरत के साथ बत्तमेजी ना होने दूम है ये टॉर्चर मोलिस्टेशन तो दूर की बाद गेंड में डंडा न डाल दूम है हाँ भाई हो सकता है मेरी डिटेल्स अधूरी हो पर भाई इन्वेस्टिगेशन तो डंग से करो और मेरे पास कुछ बोलने को है नी बुरा लगा हो तो लगना चाहिए भी रादे रादे जैन जै भारत कि नहीं बता देना चाहता हूं कि आप इसको लिपापती मत करिए हाइडिं मत करिये अगर आपका आई-एइसी गलती किया है प्लीस टेक आक्षन यह मस् टेक आक्षन If you do not take action, then we will raise our voice, we will raise it to the Prime Minister, we will raise it to the Chief Minister. Our association will not allow like this, because हम कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ ओडिशा से एक हजार से तीन हजार जबान जोएन करें, लेगिन इस ताइप का हर्कत आप करने से अभी ओडिशा का कौन सा यूथ जोएन करेंगा? काप्टेन के साथ अगर इसे अभरकत आप लोग कर रहे हो, तो आम जन्त का साथ क्या करेंगे? Absolutely not acceptable.